देश दे परदान मंत्री, मानियोग नरिंदर मोदी जी दे, ग्रै विखे, सारियां संस्थामा दे, साड़े तार्मिक संस्थामा और देश दियां प्रमानिस हस्तियां अज जिते कठियों याने नियूँद करते कर दे, जोने जए जोने साजीकाद आपनोगों के बीच पे रहकर के जो मैं सिखा हूँ जो गुरु माहराजों ने सीख दी है, सब तो नहीं कर पाता हूँ, लेकि जितना कर पाता हूँ, उसी से मुझे आशिरवाद मिलते हैं, और मैं कर और ज्याजा करने का मन करता है। जिनाने पारतनों माननी मोदी जी जैसे प्राइम मिनिस्टर दिते हैं। अमरसर में आपको मिलेते हैं, और उसके बाद आज मिलेते हैं। मुझे जी बड़ी किर्पा है आपकी, जो आप कर रहे हो प्रमात्मा हम तो दौा करने आया हैं। आपको और टाकत मिले और शिक्षों को जो हम सारी उमर ये था कि हमारा भी कुछ देखे का आप कर रहे हो इसे जैदा करो प्रमात्मा आपका बला करें। मारे गुरु महराजों ने कितनी सफस्या की है इमर्जंसी में। बहुत बड़ा हमारे जुल्म हम सब पे हुआ। और मैं तो बराबर पता है उसमा है। निजाब में जो सत्याग्रह हुआ था। इमर्जंसी के खिलाब तो बड़ा अद्भूत था जी। मैं उसमें अंडान रहता था। तो उनडान रहना था तो कोछ कपड़ अबढ़र बदलने पड़ते थे। तो मैं सнесीखी करक में रहता था। मैं पगड़ी पैचता था। आरे सेवह मुझे कर निया सेवज मुझ्य करनी है। अब मुझे बताईए साहब कोरोना में कि आप ही लोग हैं जिनको ऑक्सिजन का लंगर लगाने का मुन कर गया यह चोटी बात नहीं जी अब मुझे बताईए अफगानिस्तान का इतना अभी भी हमारा कोई महां हवाई जहां जाना आना शुरू नहीं हुआ है लेकिन गुरुगरंद साब सम्मान से वापिस आना चाहिए तो हमने उस व्यवस्ता की दुनिया के देशों से बात की यहां तक लाने के लिए स्पेशल प्लेन का प्रभंद किया और मैंने मेरे मंत्रियों को कमाना अभी देखिए मैं मानता हूँ यह मेरे लिए सेवा का बहुत बड़ा उसाद है आप जाईए सिर्साजी भी गये हमारे हरदीपूरी जी गये सर पर गुरुगरंज साहब को लेकर के साथ क्योंकि मैं मानता हूं ये हमारे जीवन की बहुत बड़ा अनमोल रतन है गुजरात का होने के ळाते हमेशा कहता हूं कि मेरा तो आप लोगों से खून का रिष्टा है क्योंकि गुरु गोईंसेंजी के जो पहले पंच प्यारे थे उसमें एक मेरे गुजरात का द्वारिका का था जी गुरु नानक देव जी के जीवन में है इसाब उन्होंने जीवन की साधना का सबसे ज्यादा समय जहां भीता आया वह स्थान हमारे पास नहीं हो छे किलोमेटर दूर समझोता करके हम नहीं ला सके था मैंने भी डिप्लोमेटिक चैनल शुरू की कम से कम क्योंकि दूर्बिन से सब लोग मैं भी दूर्बिन से देखता था पहले जब पच्चा पर रहता था तो मेरा मन करता था कुछ तो करे कि ऐसा से बहुत लोग गए हैं इतने कम समय में इस रधा के बेना नहीं होता है जी तो मैं आपको कहता हूं यह घर आपका है मैं भी आपी के तरह चलते चलते आया हूं कर चलते चलते की गुर्द्वारे चला जाओं